नमस्कार प्यारे साथियों, देखिए आज पीटीटी का पेपर हुआ है। पीटीटी द्विवर्षीय बीएड का जो पेपर हुआ है उसमें हम जो जीके के क्वेश्चन पूछे गए थे उसका पूरा सॉल्यूशन देखेंगे और एकदम ये सटीक आंसर किए हैं, तो आपको ये वीडियो अंत तक देखना है और आपको कितने क्वेश्चन इनमें से एकदम करेक्ट आ रहे थे एग्जाम में वो आप सभी को कमेंट करके बताना है। आपका कितना स्कोर रहा है ये आंसर की देखने के बाद आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो देखिए पहला क्वेश्चन अगर देखें, क्वेश्चन नंबर एक सौ एक क्या कह रहा है अपने, छः नवंबर दो हज़ार तेईस को भारत के मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में किसने शपथ ली थी? तो देखिए छः नवंबर दो हज़ार तेईस को अपने सूचना आयुक्त कौन बने थे अपने? हीरालाल सामरिया। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा, हीरालाल सामरिया। एक सौ दो है, आधुनिक मोबाइल की बैटरियों के विघटन में से कौन सा अवशिष्ट मुख्य रूप से पर्यावरण में छोड़ा जाता है? तो देखिए आधुनिक मोबाइल की बैटरियों से अपने बेरिलियम छोड़ा जाता है, ऑप्शन ए। क्वेश्चन एक सौ तीन है, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी लंबाई में सबसे छोटी है? तो देखिए सबसे छोटी नदी कौन सी है अपने लंबाई में? नर्मदा, कृष्णा, महानदी या फिर गोदावरी? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए सबसे बड़ी अगर बात करें तो गोदावरी सबसे बड़ी है और सबसे छोटी इन चारों में अगर बात करें तो महानदी अपने सबसे छोटी है, नौ सौ किलोमीटर अपने इसकी लंबाई है महानदी की, और गोदावरी की लगभग अपने साढ़े चौदह सौ किलोमीटर लंबाई है, तो सबसे छोटी हो जाएगी अपने महानदी। अगला प्रश्न है, राजस्थान की सोलहवीं विधानसभा में महिला विधायकों का प्रतिशत कितना है अपने? तो देखिए सोलहवीं विधानसभा में अगर बात करें तो अपने कुल बीस महिला विधायक हैं और टोटल अपने कितने विधायक हैं? अपने दो सौ विधायक हैं, तो ये कितना प्रतिशत हो गया अपने? ये हो गया अपने कितना हो, दस प्रतिशत हो गया। बीस तो अपने संख्या में है और प्रतिशत में अगर देखें तो दस ही है। ऑप्शन ए जिसने भी किया था एकदम करेक्ट आंसर है। बूंदी का राजकवि कौन था अपने? बूंदी का राजकवि क्वेश्चन नंबर एक सौ पाँच है, ये अपने कौन था? इन चारों में आप ऑप्शन ढंग से पढ़ सकते हैं। सूर्यमल मिश्रण हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। बहुत सारों ने मोनोत नैणसी क्या होगा, मोनोत नैणसी अपने जोधपुर यानी कि मारवाड़ के राज्य कवि थे, लेकिन बूंदी के अपने सूर्यमल मिश्रण है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिन्होंने वंश भास्कर, वीर सतसई जैसे ग्रंथों की रचना की थी। राम सिंह हाड़ा के दरबारी कवि थे ये अपने। अगला प्रश्न था, कौन से समुद्र यूक्रेन की तटरेखा बनाते हैं? तो देखिए क्या हो जाएगा इसका आंसर। पीटीटी में अपने राजस्थान जीके से ज़्यादा अपने इंडिया और वर्ल्ड जीके पूछा जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा अपने यूक्रेन की सीमा अपने काला सागर और अपने आजोव सागर, आजोव सागर यानी सी ऑफ अजोव इसको ये भी बोलते हैं, ये बनाता है अपने काला सागर और सी ऑफ अजोव। ऑप्शन ए इसका सही आंसर था।
अगला प्रश्न हो जाएगा अपने, हाल ही में रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल पुष्पक का चित्रदुर्ग परीक्षण रेंज में सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया। इस पुष्पक विमान का निर्माण किस संस्थान द्वारा किया गया है? तो देखिए इस पुष्पक विमान का निर्माण अपने इसरो के द्वारा किया गया है। अपने इसरो, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, जिसने भी आंसर किया था एकदम करेक्ट है। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। फिलोसॉफी ऑफ the bombs के लेखक कौन है अपने? तो देखिए फिलोसॉफी ऑफ the bombs के लेखक अपने कौन है? भगवती चरण बोहरा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी जिसने भी किया था एकदम सही आंसर है। मुझे उम्मीद है आपके अधिकतर आंसर सही हुए होंगे। आप अंत में कमेंट करके ज़रूर बताना पचास में से आपको कितने एकदम करेक्ट आए थे एग्जाम में, आपका स्कोर कितना ही है। I M T ट्राइलेट twenty four नामक युद्धाभ्यास में कौन कौन से सदस्य हैं? क्या हो जाएगा इसका आंसर? I M T ट्राइलेट चौबीस में अपने, तो देखिए ये हो जाएगा अपने भारत, मोजाम्बिक व तंजानिया, ये थ्री तीन देशों के मध्य युद्धाभ्यास हुआ है अपने। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन एक सौ दस है, निम्न में से कौन राजस्थान के एकीकरण की प्रक्रिया में राजस्थान संघ का हिस्सा नहीं था? राजस्थान संघ यानी की बात करें तो एकीकरण के जो सात चरण हुए थे तो उसमें जो दूसरा चरण है वो अपने राजस्थान संघ है। तो दूसरा चरण में अगर बात करें तो मुख्य रूप से अपने डूंगरपुर हो जाएगा, प्रतापगढ़, बूंदी, बांसवाड़ा, कोटा, ये सभी थे, लेकिन करौली इसमें नहीं था। करौली अपने पहले चरण में शामिल हुआ था अपने मत्स्य संघ में। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन एक सौ ग्यारह, राजस्थान के नक्शे में निम्न में से कौन सा सुदूर दक्षिण में है? सुदूर दक्षिण यानी कि सबसे दक्षिण में कौन है इन चारों में? मेड़ता सिटी, सोजत, मारवाड़ जंक्शन और राजसमंद। तो देखिए राजसमंद इनमें सबसे दक्षिण में हो जाएगा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सुदूर दक्षिण में। देखिए हम ये विस्तार पूर्वक नहीं देख रहे, सिर्फ जो करेक्ट आंसर है वो देख रहे हैं हम। निम्न में से किस केंद्र से चंद्रयान तीन का लॉन्च हुआ था? तो देखिए चंद्रयान थ्री का लॉन्च अपने कहाँ से हुआ था ये पूछा है अपने। तो देखिए आप ध्यान रखें आंध्र प्रदेश का जो अपने श्रीहरिकोटा है वहाँ पर अपने सतीश धवन केंद्र, यहाँ से अपने चंद्रयान तीन को लॉन्च किया गया था, यहाँ से, ऑप्शन ए। निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? मैंगो सावर्स, ये तमिलनाडु, आम्र वर्षा तमिलनाडु में होती हैं। चेरी ब्लॉसम ये भी अपने कर्नाटक तमिलनाडु क्षेत्र में होती हैं। बाकी अपने नॉर्वेस्टर्स ये अपने पश्चिम बंगाल और अपने बांग्लादेश साइड होते हैं, एकदम सही है। बारदोली छीड़ा ये अपने केरल, इसका आंसर नहीं होगा, ऑप्शन डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। बारदोली छीड़ा आपने देखे तो असम और पश्चिम बंगाल में होता है मुख्य रूप से, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। ये विंड अपने असम और पश्चिम बंगाल में चलती है। क्वेश्चन एक सौ चौदह है, विरूपाक्ष एवं पंपा देवी तीर्थ किस राज्य में स्थित है? तो देखिए किस राज्य में स्थित है, यहाँ पर राज्य ऑप्शन में नहीं दे रखा है, ये अपने दे रखा है स्थान के नाम और वंश के नाम। तो देखिए अपने ध्यान रखें कर्नाटक में स्थित है, कर्नाटक के विजयनगर जिले में, विजयनगर जिले के भी जो अपने हम्पी हैं, हम्पी में स्थित हैं। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये जिसने भी किया था एकदम करेक्ट है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसे द्वितीय क्षेत्र माना जाता है? द्वितीय क्षेत्र अपने ऑटोमोबाइल हो जाएगा। इन चारों में अगर देखें तो ऑटोमोबाइल ऑप्शन ए। किरातार्जुनियम के लेखक कौन है? तो अपने किरातार्जुनियम के लेखक अपने महाकवि भारवी हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस दर्रे में होकर जवाहर सुरंग निकलती है? तो देखिए जवाहर सुरंग अपने बनिहाल दर्रे से निकलती हैं। ऑप्शन जी सी जिसने भी किया था एकदम करेक्ट आंसर है। भारत ने हेती से अपने ना, नागरिकों को निकालने के लिए कौन सा अभियान आरंभ किया था? तो देखिए हेती से अपने नागरिकों को निकालने के लिए अपने ऑपरेशन इंद्रावती चलाया था। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन उन्नीस है, जीके का क्वेश्चन नंबर उन्नीस, राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? देखिए इस साल तो मैंने क्लासेस नहीं ली थी, लेकिन पिछले चार पाँच साल से मैं हर बार क्लासेस लेता हूँ, उसमें बताता हूँ मैं आपको। एक दिवस वाला क्वेश्चन आपके हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है, एक से दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये सुरंग वाले पूछे जाते हैं, ऑपरेशन वाले पूछे जाते हैं, सैन्य अभ्यास वाले पूछे जाते हैं, ये हर बार मैं बताता था। तो देखिए ये अपने चौबीस क्या हो जाएगा, जनवरी हो जाएगा अपने राष्ट्रीय बालिका दिवस। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा नवंबर दो हज़ार इक्कीस को ग्लासगो में सी ओ पी छब्बीस में किस अवधारणा को प्रस्तुत किया गया था? तो देखिए अपने पर्यावरण के लिए जीवन शैली पंच तत्व इन्होंने सुबह सुझाव दिया था। तो अपने पर्यावरण से संबंधित है ये मुख्य रूप से ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, हाल ही में भारत सरकार द्वारा हाशिए के वर्ग अथवा वंचित वर्ग के लोगों को सीधे वित्तीय लाभ देने के लिए किस पोर्टल को शुरू किया गया है? तो देखिए वंचित वर्ग को अपने वित्तीय लाभ दे, देने के लिए अपने पी एम सूरज नामक पोर्टल को शुरू किया गया, अपने पी एम सूरज नामक पोर्टल को। तो ऑप्शन ए इसका एकदम सही आंसर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन से प्राकृतिक हत्यारी कोशिकाएं कहलाती हैं? तो देखिए प्राकृतिक हत्यारी कोशिकाएं अपने लिम्फोसाइट्स इसको कहते हैं। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार किस देश द्वारा दिया जाता है? तो अपने फिलीपींस के द्वारा दिया जाता है, फिलीपींस के द्वारा। निम्न में से कौन से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी कि आर बी आई के गवर्नर जनरल नहीं रहे? क्या हो जाएगा इसका आंसर? गवर्नर नहीं रहे। तो देखिए मनमोहन सिंह रहे, विमल जालान रहे, आई जी पटेल रहे, लेकिन देखिए अरविंद पनगड़िया ये नहीं रहे। तो ऑप्शन डी इसका एकदम करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, दो हज़ार तेईस का नोबेल शांति पुरस्कार प्रदान किसको किया गया है अपने? तो दो हज़ार तेईस का अपने क्या हो जाएगा इसका आंसर? नरगिस मोहम्मदी को, नरगिस मोहम्मदी को ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन छब्बीस है, वर्ष दो हज़ार तेईस का राजस्थानी भाषा का साहित्य अकादमी दिल्ली पुरस्कार किसे दिया गया है? तो देखिए ये अपने दिया गया था किसको? डॉक्टर गजेंद्र सिंह राजपुरोहित को। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, गजेंद्र सिंह राजपुरोहित को। उन्नीस सौ पैंतालीस छियालीस में उदयपुर में हुए अखिल भारतीय लोक राज्य परिषद के नौवें सत्र की अध्यक्षता किसने की थी? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। अगला प्रश्न है, राजस्थान राज्य सेवाओं के प्रदान की गारंटी अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? तो देखिए राजस्थान लोक सेवाओं के प्रदान की गारंटी अधिनियम ये अपने दो हज़ार ग्यारह में आया था। ऑप्शन डी राजस्थान के एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है, दो हज़ार ग्यारह इसका करेक्ट आंसर है। देवराय का युद्ध कब हुआ था अपने? सोलह सौ उनसाठ में। और किस किस के मध्य हुआ था अपने? तो देवराय का युद्ध अपने हुआ था औरंगजेब व दारा शिकोह के मध्य सोलह सौ उनसाठ में, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, देश के धार्मिक पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए शुरू की गई प्रसाद योजना में राजस्थान का कौन सा धार्मिक तीर्थ स्थल शामिल है? तो देखिए इसमें पहले अपने मुख्य रूप से बारह तीर्थ स्थल थे, वर्तमान में इकतालीस कर दिया है। तो बारह में सबसे पहले कौन था? अपने अजमेर था। ऑप्शन ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। आत्मीय सभा के संस्थापक क्या हो जाएगा इसका आंसर? आत्मीय सभा के संस्थापक अपने राजा राममोहन राय हैं। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे कब होता है? तो देखिए जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे यानी कि शून्य भेदभाव दिवस, बिल्कुल भी भेदभाव नहीं करना है ऐसा दिवस, ये अपने एक मार्च के दिन मनाया जाता है, एक मार्च के दिन, ऑप्शन एक। अगला प्रश्न है, सत्ताईस नवंबर दो हज़ार तेईस को न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री कौन बने अपने? Christopher Luxon. Christopher Luxon, option B इसका करेक्ट आंसर है, क्रिस्टोफर लुक्सन। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य मैंगनीज का अग्रणी उत्पादक है? तो देखिए मैंगनीज का अग्रणी उत्पादक अपने ओडिशा हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन एक सौ पैंतीस, किस प्रतिहार शासक ने आदिवराह की उपाधि धारण की थी? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए गुज्जर प्रतिहार में अगर बात करें तो मिहिर भोज का नाम आता है अपने आदिवराह की उपाधि में, ऑप्शन डी। एक सौ छत्तीसवां क्वेश्चन है, कौन सा सही मेल नहीं खाता है? ये चार बांधों के नाम दे रखे हैं, गोसुंडा बांध, बनास नदी। देखिए गोसुंडा बांध अगर देखें तो ये चित्तौड़गढ़ में बनास नदी पर नहीं है, अपने बेड़स नदी पर है, बेड़स नदी, तो ये पहला ही सुमेलित नहीं है। बाकी देखिए जाखम बांध जाखम नदी पर है, जवाहर सागर बांध चंबल नदी पर है, बिल्कुल सही है। बीसलपुर बांध ये बनास नदी, देखिए ये भी अपने गलत है। बीसलपुर बांध अपने क्या है, ये बनास नदी पर है, यानी कि ये दो मेल नहीं खा रहे हैं अपने। गोसुंडा बांध अपने यहाँ पर दे रखा है क्या, बनास नदी, लेकिन ये बनास नदी नहीं होगा, ये बेड़स नदी होगा, तो ये भी अपने गलत हो जाएगा। और बीसलपुर बांध अगर देखें तो ये अपने बनास नदी पर है, यहाँ पर बेड़स नदी दे रखा है, तो ये भी अपने गलत हो जाएगा। तो ये दो ऑप्शन अपने इसमें थोड़ा ये हो सकता है मिसप्रिंट हुआ हो, तो ये भी गलत है, ये भी गलत है।
किस वर्ष में भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना हुई है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना अपने अठारह सौ तिरपन में हुई थी अपने सोलह अप्रैल सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन। तो अपने ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। एन I R F कौन आयोजित करता है? तो एन I R F अपने शिक्षा मंत्रालय, अपने केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय आयोजित करता है। क्वेश्चन एक सौ उनचालीस है, किस वर्ष भारत में राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाना शुरू हुआ था? तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस अपने मनाया जाता है पच्चीस जनवरी को, पच्चीस जनवरी को, और दो हज़ार ग्यारह से ये शुरू हुआ था अपने। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इस साल अपने चौदह मतदाता दिवस मनाया गया था। अगला प्रश्न है, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्थापक सदस्य कौन थे? तो देखिए हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्थापक अपने कौन थे? चंद्रशेखर आज़ाद थे, सचिंद्र नाथ सान्याल थे, रामप्रसाद बिस्मिल थे, इसके अलावा योगेश चंद्र चटर्जी ये थे। उन्नीस सौ चौबीस में इसकी स्थापना की थी। तो अरविंदो घोष इसमें ये नहीं थे। तो A B D, A B D ये हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण की स्थापना किस वर्ष हुई अपने? राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण की स्थापना ये कब हुई अपने? दो हज़ार दस में हुई है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दो हज़ार दस में। तरंग दैर्ध्य की एस आई इकाई क्या है अपने? तरंग दैर्ध्य का एस आई मात्रक अगर पूछे तो ये मीटर होगा, हर्ट्स नहीं होगा, आप ध्यान रखें मीटर होगा एस आई में अपने मात्रक, option D. S I P R I यानी कि सिपरी का पूरा नाम क्या है अपने? तो आप ध्यान रखें अपने Stockholm International Peace Research Institute, ये अपने इसका पूरा नाम है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ग्लोबल स्टॉक टेक शब्द का संबंध किससे है अपने? तो देखिए ग्लोबल स्टॉक टेक शब्द का संबंध अपने संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन से है अपने। ऑप्शन ए इसका हो जाएगा एकदम सही answer, option A. Khelo India Youth Games दो हज़ार तेईस का आयोजन कहाँ हुआ था? तो खेलो इंडिया यूथ गेम का आयोजन अपने तमिलनाडु में हुआ था। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। हाल ही में घोषित आदित्य स्कीम किस क्षेत्र से संबंधित है? तो देखिए आदित्य स्कीम अपने प्रतिरक्षा, स्वास्थ्य, शिक्षा या वित्त। देखिए प्रतिरक्षा नहीं, अपने डिफेंस, हाँ सही हो जाएगा अपने डिफेंस यानी कि रक्षा, इससे संबंधित है Aditya scheme, option A. Question एक सौ सैंतालीस है, दो हज़ार तेईस के अर्जुन पुरस्कार से संबंधित दिव्य कृति सिंह का संबंध किस खेल से है? तो देखिए दिव्य कृति अपने घुड़सवारी से संबंधित है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किस पर्वतमाला को सह्याद्री के नाम से भी जाना जाता है? तो देखिए पश्चिमी घाट को अपने सह्याद्री भी कहते हैं। ऑप्शन बी इसका एकदम सही आंसर था जिसने भी किया था, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए पीटीटी एग्जाम में मुख्य रूप से अगर बात करें तो जीके सबसे ज़्यादा टफ पड़ता है, बाकी तो आराम से हो जाते हैं, लेकिन जीके में सबसे ज़्यादा एक तरह से टफ क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि किसी किसी ने केवल राजस्थान जीके ही पढ़ा होता है, इंडिया जीके वर्ल्ड जीके नहीं पढ़ा होता है, तो देखिए उनके काफ़ी टफ पड़ जाता है। तो देखिए सह्याद्री अपने क्या हो जाएगा? पश्चिमी घाट। भैरवदेव डाकू अभ्यारण्य अपने राजस्थान के अलवर जिले में है, ऑप्शन ए भैरवदेव डाकू अभ्यारण्य। अगला और देखिए जीके का अंतिम क्वेश्चन है, हुमायूं के मकबरे के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हुमायूं का मकबरा अपने ये चार बाग शैली के बगीचे के मध्य अवस्थित है, बिल्कुल सही बात है। लाल बलुआ पत्थर मकबरे की मुख्य निर्माण वस्तु है, तो ये भी सही है, तो दोनों सही हो जाएंगे अपने ए और बी। और देखिए एक कमेंट करके आप बताइए हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है, या आप कमेंट करके बता सकते हैं। और इन पचास जीके के के क्वेश्चन में आपको एकदम कितने करेक्ट आ रहे थे, कितने आपके एकदम सही हो रहे हैं, आप कमेंट करके बता सकते हैं। और आपने पीटीटी एग्जाम में आपका कितना स्कोर हो रहा है आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। और देखिए आगे के वीडियो में हम और भी आंसर के लेके आने वाले हैं। पीटीटी दो वर्षीय जो भी अपने हिंदी, मेंटल एबिलिटी, सेक्शन अभिरुचि इनकी भी है, ये प्रयास करूँगा वो भी लेकर आऊँ।